हेलो गाईज वेलकम बेक टो दे चैनल और वेलकम बेक टो इली ट्रेसलिंग होते हुए दिखाए दिए तो ये सब बाते जानने के लिए ये वीडियो एक दम आखिर तक जरूर देखना और यसे ही एव से रिलेटेड हरे एक न्यूज रूमर और अपडेट और एव के हरे शो का रिवीव पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलना पर अब जादा देर ना लगाते हुए चली ये वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं इस वीक होए डैनमाइच शो की वीवर्शिप की और जानते हैं कि इस वीक के डैनमाइच शो की वीवर्शिप क्या रही तो गैस अगर आपने हमाई चैनल के उपर इस सफ देनामाईज़ो के विवर्षिप के अंदर सा जंप है और इसके साथ ही 18 desirable में बहुत खंग्राफिक मेन चस्पते है जहां पर इसके पहले डियुक ृरेटिंग्स में बहुत 7.2 नाइज शो थी लित फानलएक बाइफ़ेक पिक में भी डाइनमाइच शो के विवर्शिप बड़ी है जिस पर आपका क्या कहेना ही आप मुझे गमेंड करकर बताईए पर गाईज इसके साथ ही इस वीक का डाइनमाइच शो वेंस्टी के टॉप 950 केबल टीवी प्रोग्राम्स के अंदर नंबर वन पर आता है जो देख के तरफ विवर्शिप का हाल कैसा है क्योंकर मुझे पता है कि जब से को छिवर्शिप के बारे में कुछ नहीं बताया क्योंकि को युवर्शिप दैनमाइच शो के दिन 816 के viewers जो देखा जाए तो काई इस काफी कम लग रही थी पर इसके बाद तो collision show के viewership का हाल और भी काफी बुरा हो चुका है क्योंकि second week के लिए जो collision show की viewership आई है वो है 595 के viewers जहाँ पर देखा जाए तो वीवर्शिप के अंदर करीब करीब 20% से भी ज्यादा का ड्रॉप था और unfortunately ही सिलसला तीसरे वीग भी चला है क्योंकि के तीसरे भी collision show की वीवर्शिप आई है 432 के viewers जो देखा जा तो फिर एक बार last week से 10-15% कम है और अब तक collision show की वीवर्शिप नीचे ही आ रही है और देखा जा तो collision show को देखकर भी लग रहा है क्यों शो को बढ़िया बनाने के लिए AEW ज्यादा कुछ नहीं कर रही और आगे collision show की वीवर्शिप बढ़ाने के लिए AEW क्या क्या करती है पर फिलाल के लिए हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हमारी अगले अपडेट की और जानते हैं कि इस वीक का डाइनमाइच शो ओफए जाने के बाद क्या AEW के अंदर कोई सूपर स्टार इंजोड हो च हो चुका है और इस सूपर स्टार एक काफी इंपोर्टन सूपर स्टार होने वाला है क्योंकि आगे चलकर देलिट वर्सेस ब्लैकपूल कॉमबैट लब इस मैच के अंदर पार्टिस्पेट करने वाला है और जादा बात ने ना बताती हुए मैं आपको बताना चाहूंगा कि गाइज इस सूपर स्टार कोई और नहीं बलके ब्लैकपूल कॉमबैट लब के मेंबर वीलर यूथा है जिनको देखकर लग रहा है कि गाइज शायत वीलर यूथा को पर इंजोड हो चुके है और यह इसलिए क्योंकि को लीजन शो ऑफेस जाने के बाद वीलर यूथा और हाली में एक फैन वीडियो सामने आया है जहाँ पर हम देख सकते हैं कि एक डॉक्टर वीलर यूथा को मोनेटर कर रहा है और यहाँ पर वीलर यूथा अपने पेरो की तरफ इशारा कर रहे है जो देखकर लग रहा है कि गईज शाय डाइनमाइज शो की उपर वीलर जोड होता है तो देखना पड़ेगा कि इस साल का ब्रेंगर्स मैच करवाने के लिए AEW यहाँ पर इस रायवादरी के अंदर कोन को इन सूपरस्टास को इंक्लूड करती है पर गैज मैं सच में होप कर रहा हूं कि वीलर यूथा बिलकुल ठीक हो लेकिन फिलाल के लिए हम हमारे अगले अपडेट की और जानते हैं कि Eddie Kingston New Japan Pro Wrestling के उपर जाकर क्यों रो पड़े तो गैज अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि इस वीग Eddie Kingston हमें New Japan Pro Wrestling के अंदर perform करते हो दिखाय दिये है जहाँ पर Dynamize Show के एक दिन पहले Eddie Kingston का New Japan Pro Wrestling के उपर NJPW Strong World Championship के लिए एक मैच हुआ जहाँ पर Eddie Kingston ने केंटा को फेस किया और guys Eddie Kingston और केंटा का ये मैच सच में काफी जबरदस मैच रहा है जहाँ पर मैं इस मैच के बारे में ज़्यादा बात नहीं करूँगा क्योंकि New Japan Pro Wrestling Strike मार देती है पर guys fortunately इस मैच के आखिर में Eddie Kingston ने केंटा पर अ Eddie Kingston ने यहाँ पर काफी जादा एमोशनल हो चुगे थे और यहाँ पर Eddie Kingston लिटरली रो रहे थे जो चीज मैंने आज ते कभी भी Eddie Kingston को करते हो ये नहीं देखा पर गाइच सच में यहाँ पर Eddie Kingston IWGP Strong World Champion बने है जो देखकर मैं Eddie Kingston के लिए काफी खुश हूँ और मैं होप करता ह Eddie Kingston आगे भी अपने इसी पौफरमस कंटिन्यू करे पर आप भी मुझे कमेंड करकर बताईए Eddie Kingston के चैंपियन बनने पर आपका क्या कहना है लेकिन गाइस Eddie Kingston के साथ ही यहाँ पर इस शोक्यूपर जॉन मॉक्सली का भी एक मैच हुआ था और वह भी उनके काफी पुरान एरा Frederating Breaka and Aldisperado इनकी बीच में एक वन-उन मैच हुआ और इस मैच के बीच में यह मैच भी एक काफी खतरनाक मैच रहा है और इस मैच के अंदर भी उसली लेवल की ब्रुटरिति कंटिनूउ हुए है जो कि मैच इसमें इसे पछिंके इनके सोकी मैच मीरी थी जिसके चलते यह म पर हम बात करें इस match की winner की तो guys finally हाप जॉन मॉक्सली एल डेस्पराडो को ओरकम कर पाए और मॉक्सली ने इस match के अंदर एल डेस्पराडो को हरा दिया है जो victory मॉक्सली के लिए काफी important थी तो अब देखना पड़ेगा कि अब इस match के बाद मॉक्सली का NJPW के अंदर future क्या ह हुता है और आगे मौक्स लिगा करते हैं पर एसे ही AEW से रिलेटेड हरे एक न्यूज रूमर और अपडेट और AEW के रिख शो का रिवीव पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और अब में मिलता हूं अपसे अगली वीडियो के अंदर पर तब तक स् the elite the elite the elite what Nick you're not gonna sing it all with me this time it you